मूवी स्टार्ड होती है और हमें रिकैप दिया जाता है रिकैप हमें силь दे रहा है वो कहता है कि जिस तरह से हर novel में एक love story हुथी है उसी तरह से Tessa और मेरी भी एक love story थिया लडकी ने अपने आपको किसी और को promise किया था उसके बाद अपनी identity ढुणी वो किसी और के प्यार में पढ़ गए पर उसे धोका ही मिला थोड़ो से जगड़े के बाद वो फिर से एक साथ आ गए फर्स पार्ट के एंडिंग में हमने देखा था कि हार्डिन टेसा को एक लेटर लिखता है इसके बाद ये दोनों लेक के पास हमें दिखाए जाते है और हमें लगता है कि एक दोनों के साथ ये है पर हर्डिन में कहता है कि ऐसा कुछ भी हुआ नहीं था ये एक रियल लाइफ है तो इतनी जल्दी किसी को भी कोई भी माफ नहीं करता अभी तक टेसा ने हर्डिन को माफ नहीं किया है अभी हमारी सेकंड मूवी की स्टोरी स्टार्ट होगी फर्स सिन में हम देखते है कि हर्डिन टेसा को कॉल करने के कोशिश करता है टेसा को हार्डिन की वज़े से एक अच्छे से पॉब्लिशिंग हाउस में पेड इंटरन्शिप मिली है वो अपने जॉब को सिरेसली लेती है और आज उसका फर्स दिन है वो अभी उसे इग्नोर करती है पर वेसे उसे इग्नोर कर ही रही थी वो लिफ्ट के पास पहुचती है तो लिफ्ट उसकी मिस हो जाती है लिफ्ट के अंदर ट्रेवर था ट्रेवर हमारा और एक मेन क्यारेक्टर है टेसा को लगता है कि ट्रेवर ने जान बुच कर उसके लिए लिफ्ट नहीं रोकी वो उसे बाहर से ही गालिया दे देती है पर Trevor ने लिफ्ट रोकी थी वो फिस से open हो जाती है अब इनका encounter बहुत ही awkward सा है वो उसे sorry कहती है ये दोनों एकी floor पर रुखते है और Trevor भी उसके office में काम करते है Tessa के boss की secretary जिसका नाह में Kimberly ये Tessa से office में मिलती है इस internship में लोग तो बहुत interested होते है Kimberly के थी है वो तो है पर उन्हें जल्दी से fire भी कर दिया जाता है Tessa को बहुत ही tension आ जाता है उसे कुछ manuscript दी गई है उसे जल्दी से पढ़ कर उसका review उसे देना है वो रात भर काम करती है और एकी रात में उसने तीन books पढ़ डाली है जो अपने days पर काम करते करते ही सो गई थी उड़ती है तो directly उसका boss उसके सामने उसने जो books के review दी है ये पढ़ रहा है Tessa ने तीन books पढ़ी है और उसका review भी एकी रात में लिक डाला है ये सब देखकर उसका boss उसे impressed हो जाता है अचानक से उड़ती है और realize करती है कि रात में वो यही सो गई थी है और embarrassed toker अपने boss से स्वारी कहती है उसे लगता है कि अब उसका job चला जाएगा boss कहती है कि जल्दी से चलो हमें conference में चलना है next scene में हम hardin देखते है एक tattoo artist के पास सुआता है एक बड़ा सा tattoo बनवाने वाला है तो artist कहती है कि इससे तुम्हें बहुत दर्थ होगा वो से अलकॉल ओफर कर दिये hardin कहता है कि मुझे दर्थ अच्छा लगता है टेशा के जाने के बाद वो बहुत ही hurt हो रहा है conference के लिए boss Trevor के साथ टेशा को भी लेकर आया है सब लोग को separate rooms दिये जाते है boss टेशा और Trevor को समझाते है कि एक बड़े से investor अब यहां आने वाले है तुम दोनों को उन्हें हमारी company में invest करने के लिए convince करना है टेशा के बाद सही से कपड़े नहीं थे तो Kimberly और वो जाकर shopping करकर आते है इन दोनों में थोड़ी सी bonding होई रही है तो Kimberly टेशा को बता दिये मैं और मेरे boss हम दोनों में सिर्फ boss और secretary यहीं एक relationship नहीं है उनकी wife की death हो जाने के बाद वो बहुत ही आके लिए थे उसके बाद भी एक साल तक हम में कुछ भी नहीं था और अचानक हम एक दूसरे के प्यार में पड़ गया वो कहती है कि लव बहुत ही unpredictable होता है टेशा भी इससे agree कर सकती है रात में investor से मिलने boss Kimberly टेशा और Trevor यह सब night club जाने वाले है टेशा का address देखकर सब उसके बहुत तारीफ करते है टेशा से पुछता है क्या तुम्हारे लिए मैं कोई drinks वगरा ला सकता हूँ टेशा कहती कि नहीं आज कल उसके पास बहुत ही कम पैसे है वो कुछ भी जादा बहुत मज़े करेंगे और यह सब मिलकर बहुत पीते हैं अब टेशा बहुत ही ड्रंक हो चुकी है डांस फ्लोर पर आती है थोड़ा सा डांस करती है तो तब उसे एक लड़के में हार्डिन दिखता है उसके पास जाती है और उसे kiss कर लेती है थोड़ी दिर में realize करती है कि वो हार्डिन नहीं था तो जल्दी से उसे दूर हो जाती है हार्डिन भी उसके फ्रेंज के साथ एक पार्टी में आया हुआ था इस पार्टी में उसकी ex-girlfriend Molly भी थी फरस्ट पार्ट से हमें पता है कि Molly की वज़े से हार्डिन और टेसा का break up हुआ था Molly हार्डिन को बहुत पसंद करती है तो उसके पास आकर वेटती है हार्डिन उसे नीचे गिरा देता है जब वो जा रहा होता है तो Molly कहती है अभी तग उस घटिया लड़की से तुम मुवाण नहीं कर पाया हार्डिन उस पर जाता ध्यान नहीं देता बाहर आने पर उसे टेसा का call आता है टेसा call पर गहती है कि मैं कितनी beautiful हूँ तुम मुझे अब miss कर रहे हो हार्डिन समाज आता है कि अब बहुत ही drunk है उसे पूछ भी लेता है उसे टेसा की चिंता होती है तो कहता है कि तुम जहां कई भी हो मैं जल्दी से वहाह आ रहा हूँ इसके बाद टेसा से goodbye केने के लिए आया पर टेसा को भी होटेल में ही फिर से वापस जाना था ये दोनों फिर होटेल में आकर टेसा की room में hangout करते है टेसा टेसा टेवर से उसके फेवरेट बुक के बारे में पुछती है Travir accounting में है तो उसे accounting के बुक अच्छी लगती है बातो बातों में Treyson wine का glass Travir पर गिरा देती है wine के दाग को दोने में अगर लेट हो गया तो एक कभी भी नहीं जाएगा इसलिए Trevor को जल्दी से कपड़े निकानने के लिए कहती है Trevor सिर्फ अपनी Underwear में था तब ही Hardin वहाँ पहुच जाता है Tessa दर्वयाजा कोलती है और Hardin Trevor को इसी तरह से देख लेता है उसे लगता है कि Trevor Tessa का Advantage ले रहा था उस पर बहुती गुसा हो जाता है तो Trevor जल्दी से वहाँ से निकल लेता है Tessa Hardin पर गुसा हो जाती है और कहती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो Hardin कहता है कि वो तुमारा Advantage ले रहा था क्या तुम उसके साथ Intimate हो रही थी Tessa Question का आंसर नहीं करती पर गहती है कि अगर हम हो रहे थे तो तुम्हें इससे क्या फरक पड़ता है वो उसके पास आ जाती है और उसे टीज करती है वो ड्रंक है तो Hardin के साथ Intimate होना जाती है Hardin पहले रेजिस्ट करने की कोशिश करता है और यह फिर Intimate हो जाती है जब सुबह होती है तब टेसा रियलाइज करती है कि उसने क्या किया था बहुत इलेट हो चुकी है वो उसका बोस का भी कॉल उसे आ चुका है वो जल्दी से अपने सब कपड़े बहनती है वो Hardin पर गुसा है Hardin बोलता है कि तुमने मुझे कॉल किया था इन दोनों में फाइट हो जाती है गुसे गुसे में टेसा हार्डिन से कहती है कि मैंने किसी और को किस किया था Hardin भी उसे नीचा दिखाने के लिए जुट कहे देता है वो कहता है कि मैं भी मॉली के साथ इंटिमेट हुआ था नीचे आकर टेसा ट्रेवर से मिलती है ट्रेवर को सौरी कहती है ट्रेवर कहता है कि वो सिचुएशन यह इसी थी Hardin फिर अपने स्टेप ब्रदर लैंडन से एडवाइस लेने के लिए आता है वो यह था है कि मैंने बहुत सारी गलतिया की है पर मैं टेसा से बहुत प्यार करता हूँ लैंडन उस पर बिल्यू नहीं करता पर उसे वो कन्वियंस कर देता है Hardin उसे पूछ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए लैंडन फिर टेसा को टेक्स्ट करता है उसे कहता है कि Hardin मेरे पास आया था वो बहुत इस्वारी है और वो अभी भी तुमसे प्यार करता है टेसा से फिर मिलने टेवर पहुचता है टेसा ने टेवर से कहा था कि Uber में उसके बहुत सारे पैसे चले जाते है तो टेवर ने उसके लिए एक शीट बनाई है इस चीट में उसने उसके expenses के सब calculations किये थे वो conclude करकर टेसा से एता है कि अगर तुमने कोई car rain कर ली तो तुमारे बहुत सारे पैसे बचेंगे टेसा है सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है excitement में उसे वो kiss भी कर लेती है फिर उसके realize होता है कि गलत था और पीछे हो जाती है टेसा और हार्डिन जब relationship में थे तो एक साथ ही रह रहे थे उसकी कुछ चीज़े अब भी उस घर में है तो वहाँ वो पोच्छती है लेंडन ने टेसा को कहा था कि आज हार्डिन लेंडन जा रहा है तो उस घर में कोई भी नहीं होगा इसलिए टेसा वहाँ आई थी बेड़ पर हार्डिन ने उसके लिए गिफ्ट रखा हुआ है टेसा का आज बर्थ्टे है और यह हार्डिन की तरफ से उसे एक गिफ्ट है यह उसके लिए उसने बहुत पहले बाय करकर रखा था इसमें कार्ड ही जिसमें लिखा हुआ है यह गिफ्ट ओपन करती है तो एक कार्ड में लिखा हुआ है तुम्हारे जो भी सब फेवरेट बुक्स है यह इसमें मैंने इंस्टॉल कर दिया ये किंडल रिडर है वो घर में ही थी तब अचानक से हार्डिन और उसकी मदर वहाँ पहुच जाती है मदर टेसा को देख कर बहुत ही एक्साइटेड है वो कहे थी है कि तुम तो बहुत ही ब्यूटिफुल हो तो बहुत ही खुश थी है मैं इतनी जल्दी उसे ब्रेक अप के बारे में नहीं बताना जाता था टेसा भी समझ लेती है और खेहती है कि ठीक है अगर तुमारी मदर को लगता है कि हम दोनों में रिलेशनशीप है तो हम प्रिटेंड कर ही सकते है मदर फिर से टेसा से जब बात करती है तो टेसा को कन्विंस कर लेती है कि आज रात उसे यही रुखना पड़ेगा उन्हें बहुत सारी बाते करनी है टेसा को अपनी मदर से मिलने के लिए जाना था पर इसे वो पोस्पोन कर देती है राप में टेसा और हार्डीन एक साथ ही सोते हैं उन्हें लगता है कि आपने आप पर कंट्रोल कर सकते हैं इवेंच जो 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 कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और इंटिमेट हो जाते हैं सुबा होने पर हार्डीन की मौम से गुडबाय लेकर टेसा अपनी मौम से मिलनी के लिए पहुच जाती है घर के बाहर उसका एक्स बॉइफरेंड नोवा भी उससे मिलता है वो कैसे है ये एक दुसरे से पूछते है और बातो बातो में नोवा उसे पूछ लेता है कि तुम्हारे फादर के साथ जो भी टील है क्या हुआ है मदर कहती है कि तुम्हें ढूडने के लिए तुम्हारे फादर आये थे पर मैंने यहाँ से उन्हें भगा दिया टेसा को बहुत गुसा आता है और वहाँ से चली जाती है डारेक्ली वो हार्डिन के पास आती है रात में हार्डिन को एक बुरा सपना आता है प्रिवेस पार्ट से हमें मालूम है कि हार्डिन के फादर एक ड्रंक थे उन्होंने गैंग से बहुत सारे पैसे लिए थे एक दिन जब वो पैसे लेने के लिए घर पर आया तब Hardin के मौम से उन्होंने जबरदस्ट की Hardin के मौम के साथ जो भी गलत हो रहा था यह सब छोटे Hardin ने देख लिया था उसके बाद हमेशा उसे Nightmares आते हैं उसके हालत खराब हो जाती है टेसा रात में उसे सहारा देती है सुबह ओने के बाद हरडीन की मदर और टेसा ये दुनों बात करती है मदर कहती है कि जब हरडीन तुमसे मिला तब उसे नाइट मेर्स आना बंद हो चुका था मदर ने फिगर आउट कर लिया है कि हरडीन और टेसा के बीच में कुछ तो गलत हो चुका है टेसा भी एगरी करती है गहती है कि उसने मुझे बहुत बड़ा जुट बोला था उसे वो हर्ट हो चुकी थी जब हार्डिन उटता है तो टेसा के पास बसाथ है उसे कार्ड देता है इस कार्ड में लिखा हुआ है यह तुमहारा परफेक्ट day है टेसा बुछती कि ये क्या है, लास्ट टाइम मैं खुद गिफ्ट नहीं दे पाया था, तो एक गिफ्ट में तुम्हें तुम्हारे बर्डे के लिए देना चाहता हूँ, एक ऐसा डे होगा, जहाँ पर टेसा जो भी हार्डेन से कहेगी, वो सब उसे करना पड़ेगा, यो किस से टेसा को ओफिस से कॉल आता है, एक कॉल किमबरली का है, किमबरली और बॉस को कुछ काम से बाहर जाना पड़ेगा, बॉस को एक छोटा सा सरन है, तो इसकी जिम्हेदारी वो टेसा को देखकर वहाँ से चली जाती है, इस छोटे बच्चों पर हार्डेन नजर रखता है, और बातों बातों में बच्चा हार्डेन से गालिया सीख जाता है, रात में एक हिमबरली बॉस के बेटे को ले जाती है, वो जाते जाते हार्डेन से कहती है, कि टेसा के साथ तुम जब होते हो, तो तुमारा बेस्ट वर्जन होते हो, हार्डेन हसता है और कहता है, क्या ही सिर्फ एक चांस दो, हम फिर से सही से सब कुछ कर सकते है, तक हैसा भी इसके लिए मान जाती है, इसके बाद दोनों office में ही intimate हो जाते है next ने हम देखते है कि हार्डिन के father ने एक party रख़ी है, इस party में हार्डिन के mother को भी invite करते है, हार्डिन पहली अपने फादर को हिट करता है पार्टी में उसके फादर ब्रैगिंग करने लग जाते है उनकी लाइफ वो सही से जी रहे है पर हाड़ीन को लगता है उसकी मदर सही से नहीं जी पाती वो उन पर गुसा है तो फादर उसे एक दूसरे कमरे में लेकर जाते है हाड़ीन कहता है कि बहुत सारी चीज़े अब तुमने सही कर लिये पर फिर भी मदर से तुमने अपॉलोजाइज नहीं किया है उस राज जो भी हुआ उसके बाद तुम्हें मदर के साथ रहना चाहिए था उसका opposite तुमने किया और हमारी लाइब से तुम चले गए गुसे में अपने फादर को भी पंच कर देता है हाड़ीन को ऐसा नहीं करना चाहिए था तो मदर इस पर बहुत गुसा होती है वो अब यहां से जा रही है वो कहती है कि जिस तरह से तुम एंगर में रहते हो सब bad decisions लेते हो ऐसा ही अगर करते रहे तु सिर्फ अपनी ही नहीं तो टेसा की भी life बरबाद कर दोगे यहां से वो चली जाती है घर आकर भी हाड़ीन बहुत drink करता है और सो जाता है टेसा कोई अच्छा नहीं लगता जब वो office आती है तो फिर से ट्रेवर से मिलती है इनने देर रात तक काम करना था तो बहार से कुछ food मंगबा लेते है बाते करते करते हाड़ीन के बारे में सब कुछ वो ट्रेवर को कहती है जाते जाते ट्रेवर टेसा से कहे कर जाता है तुमारे और हाड़ीन की बीच में जो भी कुछ है इसका अंत सही नहीं होगा ट्रेवर को अपनी company में ही एक promotion मिल चुका है तो एक नई location पर वो जाने वाला है यह उनकी last meeting है टेसा जब घर पर आती है तब उसे उसके boss का call आता है टेसा ने बहुत अच्छे से काम किया है तब उसे अच्छे सी job position मिलने वाली है जिस जगा पर ट्रेवर जाने वाला था उसे वही job मिली है हार्डिन अब जरा सा normal है उसका गुसा अब खतम हो चुका है हार्डिन के फ्रेंज ने उसे पार्टी के लिए बुलवाया था पर ये टेसा के लिए uncomfortable होगा इसलिए वह जा नहीं रहा था टेसा कहे थी कि मुझे कोई problem नहीं है हम जा सकते हैं पार्टी में आकर हार्डिन के फ्रेंज के साथ बहुत ही drunk हो जाती है इस पार्टी में हार्डिन थोड़े टाइम के लिए गायब हो चुका था जब वह वापस आता है तो टेसा और मॉली एक दूसरे से बात कर रहे है मॉली टेसा को टीज करकर उसे रोक लेती है यह थी है कि एक दो ड्रिंस के लिए तुम्हें रुकना चाहिए यह हैंगाउट करते हैं और डिसाइड करते हैं किने टूथ और डेर का गेम खेलना चाहिए लास्ट मूवे में हमने देखा है कि इसी गेम से सब को स्टार्ट हुआ था मॉली टेसा से पूछती है कि हार्डिन ने तुम्हें धोका दिया पर फिर भी तुम उसके साथ हो तुमारा वो फर्स लव था इसलिए तुम उसके साथ हो टेसा मॉली को स्लट बुलाती है इन दोनों में इसे फाइट हो जाती है और एक दूसरे को बहुत मारती है हार्डिन फिर टेसा को दूर लेकर जाता है एसा हस्ते हस्ते कहती है कि फाइट करकर मुझे बहुत अच्छा लगा वो मॉली को हेटी करती थी यह सब बाहर आ चुका है यह दोनों फिर उपर के रूम में आकर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है अब यह पारटी से निकल रहे थे तब हार्डिन को उसके एक फ्रेंड मिली हार्डिन ने उसे कहा कि हमारे बीच आजरा जो भी हुआ यह किसी को भी मत बताना उसने कहा कि वरी मत करो मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी यह सब डेसा ने सुन लिया हार्डिन थोड़े टाइम क सकता है कि मैं बहुत ट्राय करता हूँ तो मैं करने के लिए कि मैं तुमसे फिर से चेक नहीं करने वाला पर फिर भी तुम मानती नहीं है यह करने में कोई भी पॉइंट ही नहीं है जैकर वहां से चला जाता है सुबा होने पर यह दोनों रिलाइज करते हैं कि यह दोनों ब बहुत सारे messages आए हुए है आगे चल कर उसे road पर accident हुई Tessa के गाड़ी मिलती है Tessa already ambulance में है और ambulance आगे जा रही है वो भागते भागते इस ambulance को chase करता है पर उसे पकड़ नहीं पाता वो किस hospital में गई है यह उसे मालूम नहीं है वो हर hospital को call लगाता है उसे डोड़ने की कोशिश करता है फाइनली Tessa को call लग जाता है यह call Trevor उठाता है Trevor Tessa को help करने के लिए hospital में पहुच चुका था Trevor Hardin से कहता है कि तुम दोनों में जो भी कुछ है यह सब गलत है अब Tessa और में हम दोनों relationship में है अगर तुम सचुच में उससे पयार करते हो तो तुम उससे जाने दोगे यह कहकर वो phone रग देता है Tessa जब ठीक हो जाती है फिर से उनके apartment में आती है वहाँ पर Hardin में उसके लिए लेटर लिखा है इस लेटर में लिखता है कि हम दोने एक दुसरे से बहुत पयार करते है पर मैं तुमारे लिए सही नहीं हूँ हम जितना एक दुसरे को पयार करते है पर उतना pain भी हमें होता है उस party में जिस लटकी को तुमने देखा वो मेरी ex-girlfriend थी मैंने previous में उसे hurt किया था तुम उसे मैंने माफी मांगी थी इसलिए हम गायब थे मैं हमेशा तुम से पयार करूँगा और जल्दी से भूल भी नहीं पाऊँगा तुम भी शायद time के साथ मुझे भूल जाओगी लेटर पढ़ने के बाद टेसा Harding को call करने की कोशिश करती है पर Harding ने गुसे में अपना फोन तोड़ दिया था वो अब अपनी मदर के साथ लंडन में आ चुका है पिछले कुछ दिनों से वो बहुत ही अफसेट है उसकी मदर उसके पास आकर उसे समझा दिया कहती है कि तुम अपने फादर को माफ नहीं करते इसी वज़े से तुम अपने आपको ही हट कर रहे हो तुम अगर लोग को फर्गयों करोगे तब ही तुम सही में खुछ रह पाओगे Harding को लगता था कि उसकी मदर बहुत याके लिए पर मदर कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है उनके ही नेबर को डेट कर रही है वो एक अच्छी रिलेशन्शिप में है मदर फिर गए थी है कि टेसा अब सियाडल जाने वाली है जाने से बहले उनकी एक पार्टी है चाहा पर तुम जा सकते हो Harding को वो उसे मनाने की एडवाइस देती है Harding पहली लेट हो चुका है तो जल्दी से वहाँ से निकलता है इस पार्टी में ट्रेवर और टेसा एक साथ थे ट्रेवर फिर टेसा से सच बोल देता है गहता है कि जब तुम होस्पिटल में थी तब Harding का मुझे कॉल आया था मैंने उसे जो भी कहा जो भी किया वो गलत था पर मैं तुम्हारे साथ जब होता हूँ तब वो साइड मेरी बाहर आ जाती है इंडायक लिए ओ कहे रहा है कि वो टेसा को बहुत पसंद करता है ये दोनों बात ही कर रहे थे तब टेसा हर्डिन को एस पार्टी में देख लेती है वो फिर यहाँ से बाहर निंगल दिया अर्डिन में उसका पीचा करता है बहार आकर एक टैकसी निकल रहे है ये उसे दिखता है उसे लगा कि टेसा चली गई है पर टेसा उसकी पीचे से आती है दिन कहता है कि मैंने कोशिश की कि मैं तुमसे दूर हूँ पर मैं रह नहीं पाया टेसा फाइनली से माफ करती है हारडीन हमसे कहता है कि फाइनली हमारी स्टोरी की हैपी एंडिंग हुई यहां हम देख सकते है कि हारडीन ने और एक टैटू बनवाय हुआ है इसमें लिखा हुआ है कि इस दिन के बाद में कभी भी तुमसे जुदा नहीं होना चाहता अब मुवी के लास्ट में एक क्लिफ हैंगर आता है हार्डिन और टेसा स्टीट से जा रहे थे तो एक बेगर जैसा आदमी उनके पीछे आ गया वो टेसा से बात करना चाहता था हार्डिन ने उसे पकड़ लिया टेसा ने जब इसे करीब से देखा तब रियलाइस किया कि उसके ही फादर है अब उसके फादर की क्या स्टोरी है यह सस्पेंस क्या है यहां मैं नेक्स्ट मुवी में पता चलेगा इसी तरह से मूवी इंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आधे रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिफिशन आएकों दमाने में मत भूले यानि कि आपको सब मूवीज मिलते रहे हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवीज के साथ अब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये